Hello students, welcome to global online Spardha Pariksha. तो आज इस लेक्चर में हम CTET exam 2022-23 के लिए paper 2 topic है साइंस एंड सोशल स्टडीज़, इस पर हम 30 क्वेश्चन देखेंगे, क्योंकि साइंस में से आपको 30 क्वेश्चन आते हैं। ये topic है, साइंस में से आपको 30 क्वेश्चन आते हैं। तो स्टूडेंट्स, हम पहले साइंस एंड सोशल स्टडीज़ का पहले syllabus देख लेंगे, उसके सब topic जो है वो देखेंगे हम। तो मैं इससे पहले बता देना चाहता हूँ कि हमने CTET exam 2022-23 के लिए mock test series launch की है। उसमें आपको paper 1 एंड paper 2 के लिए, paper 1 एंड paper 2 के लिए आपको 10-10 mock test series मिलेंगी। Full syllabus test series है ये। उसकी जो कॉस्ट है वो सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन है। आपको कोई भी डाउट रहा तो आप इस नंबर पर कॉल सक-, कर सकते हो और ज्वाइन करने के लिए इस नंबर पर आप मैसेज करिए। तो स्टूडेंट्स, चलते हैं लेक्चर की ओर। हम पहले साइंस का syllabus देख लेंगे। तो साइंस में इतने syllabus, इतना सब topic है। Food and materials, how thing work, moving thing, people and ideas, natural resource, world of the living, pedagogy of science. तो इसमें हम पहले फर्स्ट ये देखेंगे फूड एंड मटेरियल्स। तो फूड एंड मटेरियल्स में भी सब topic है, तो ये देखेंगे हम food, source of food, component of food, cleaning food and then materials में मटेरियल्स ऑफ डेली यूजेस। तो स्टूडेंट्स, आपका सेकेंड पेपर 150 मार्क का होता है। आउट ऑफ 150 मार्क आपको 30 मार्क का साइंस ये टॉपिक्स में से पूछा जाता है 30 मार्क के लिए। तो क्वेश्चन बहुत ही आसान होते हैं, आपको पता, पता होना चाहिए। स्टूडेंट्स, आपके 6 topic होते हैं, आउट ऑफ 6 में से आपको साइंस से 30 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, covalent bond are form by sharing of pair of, क्या कोवैलेंट बॉन्ड यानी कार्बन कार्बन, जैसे कि हम एटम्स ले लेंगे, कार्बन्स एंड कार्बन्स में ये एक बॉन्ड होता है बीच में, तो ये आ, क्या शेयर कर कर ये बनता है वो पूछा गया यहाँ पर। तो आ, हम देखेंगे ऑप्शंस। फर्स्ट है atoms, then neutrons, then electrons, then proton. इसका ऑप्शन, राइट ऑप्शन है सी, इलेक्ट्रॉन शेयर कर कर ये कोवैलेंट बन, बॉन्ड बनता है। जैसे कि हमने एग्जांपल लिया है कार्बन कार्बन का जो बॉन्ड है बीच में का, ये कार्बन एंड कार्बन का ये जो बॉन्ड है, इसका एक इलेक्ट्रॉन और इसका एक इलेक्ट्रॉन, इससे कोवैलेंट बॉन्ड बनता है। I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। Next, carbohydrate are composed of dash and dash. Carbohydrate में क्या कंपोज होता है वो देखेंगे हम। फर्स्ट है carbon and water, then B है hydrogen and oxygen, then C है zinc and aluminium, then D है गोल्ड एंड कैल्शियम। तो इसका राइट ऑप्शन है carbohydrate are compose carbon and water. Carbon and water का ये स्केलेटन होता है कार्बोहाइड्रेट का।
कार्बन एंड वाटर ये प्रेजेंट होता है कार्बोहाइड्रेट में। Next, what is the symbol for salt? Salt का जो फॉर्मूला है वो पूछा गया यहाँ पर, तो हम देखेंगे पहले है फर्स्ट है N A C L, then C six H twelve C six, then H two O, then C O. तो स्टूडेंट्स आपको पता ही होगा N A C L, N A C L ये साल्ट का फॉर्मूला होता है। और ये जो बेंजीन रिंग है इसके बाद वाटर का ये फॉर्मूला है, देन, अ, कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड ये। Next, which of the following is the source of carbohydrate? Carbohydrate का सोर्स क्या होता है ये पूछा गया यहाँ पर। तो फर्स्ट है plant, then human, then animals, then insect. इसका राइट ऑप्शन है ए प्लांट। प्लांट ये कार्बोहाइड्रेट का सोर्स है, इसमें से हमको कार्बोहाइड्रेट मिलता है। Then next, vitamin dash function in normal blood को क्लॉटिंग, यानी जो ब्लड क्लॉटिंग का फंक्शन है वो, अ, कौन सा विटामिन करता है वो पूछा गया यहाँ पर। अ, ब्लड क्लॉटिंग यानी ब्लड ऐसा जम जाता है, अ, हम वो देखेंगे। फर्स्ट है C, then vitamin C, then vitamin A, then vitamin D, then vitamin K. तो इसका राइट ऑप्शन है विटामिन के। विटामिन के इसका राइट ऑप्शन है। प्लस ये, अ, ब्लड क्लॉटिंग में इसका इम्पोर्टेंट रोल होता है vitamin K. Next, sucrose is commonly referred, uh, to as, ये सुक्रोज को क्या बोला जाता है और, uh, इसको क्या रेफर किया जाता है वो देखेंगे हम। फर्स्ट है salt, then carbohydrate, then sugar, then glucose. इसका राइट ऑप्शन है सी शुगर। शुगर इसको, अ, जनरली, अ, रेफर किया जा, अ, रेफर किया जाता है to as a sucrose as a sugar, यानी शुगर में सुक्रोज ये, अ, प्रेजेंट होता है। Next, dash is the most common polysaccharide added to food product. कौन सा पॉलीसैकेराइड यानी शुगर का ही फॉर्म होता है वो, अ, फूड में ज़्यादातर यूज़ होता है, ऐड करते हैं उसको प्रोडक्ट्स में। तो देखेंगे हम water, then salt, then sugar, sorry then glucose, then starch. इसका राइट ऑप्शन है डी स्टार्च। ये, अ, ज़्यादातर यूज़ होता है फूड्स में, ये फूड, अ, ऐड किया जाता है। ये पॉलीसैकेराइड है, पॉलीसैकेराइड यानी मेनी नंबर ऑफ, अ, अ, उसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं मेनी होते हैं, यानी, अ, उसको हम गिन नहीं सकते, उसको काउंट नहीं कर सकते हम। स्टार्च ये एडेड किया जाता है। Then next, identify the complex carbohydrate that can not be digested. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर Identify the complex carbohydrate, यानी कार्बोहाइड्रेट का जो कॉम्प्लेक्स है वो डाइजेस्ट नहीं होता है, वो हमको यहाँ पर पहचानना है। तो वो देखेंगे हम। फर्स्ट है fibre, then cellulose, then sugar, then fat. तो आपको पता ही होगा सेलुलोज, शुगर, फैट। शुगर तो ये डाइजेस्टेड होती है, देन फैट भी ये डाइजेस्टेड होती है। सेलुलोज और फाइबर में से हमारा ऑप्शन रहेगा, तो वो देखेंगे हम। तो हमारा फर्स्ट जो ऑप्शन है फाइबर, ये डाइजेस्ट नहीं होता है, तो रोगेज भी बोला जाता है। ये बल्कि मॉलिक्यूल होते हैं, बल बल्क में ये प्रेजेंट होता है, यानी बल्कि मॉलिक्यूल होता है ये। स्टूडेंट्स इसको छोटे छोटे पीसेस में हमारी जो बॉडी है, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट को ही हम सिंपल शुगर में, कार्बोहाइड्रेट को हम सिंपल शुगर में कन्वर्ट करते हैं, सिंपल शुगर में इसको कन्वर्ट किया जाता है। तो ये हम यूज़ करते हैं एनर्जी की सोर्स में। तो ये कौन करता है? सलाइवा। जैसे हमारा सलाइवा है, सलाइवा जो है हमारा, तो वो कार्बोहाइड्रेट को बारीक बारीक पीसेस में, यानी छोटे छोटे पीसेस में वो सिंपल शुगर में कन्वर्ट करता है, उससे हम एनर्जी सोर्स में यूज़ करते हैं उसे। तो स्टूडेंट्स मैंने आपको पहले ही लेक्चर में बताया था कि आपको वीडियो पॉज कर कर इसका खुद आंसर सजेस्ट करना है, यानी खुद आपको आंसर यहाँ पर बताना है और आप एक नोटबुक में एक नोटबुक में लिख लीजिए आपका स्कोर आउट ऑफ थर्टी मुझको बताइएगा लास्ट में, लेक्चर के लास्ट में मुझको बताइएगा आपका स्कोर कितना आया। Next, which function is carbohydrate metabolism. तो यहाँ पर फंक्शन पूछा गया है इन कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म में। आ, देखेंगे हम, फर्स्ट है zinc, thiamine, riboflavin, vitamin B. का राइट ऑप्शन है थायमिन। थायमिन का ये फंक्शन होता है मेटाबॉलिज्म में, कार्बोहाइड्रेट में जो मेटाबॉलिज्म होता है वो उसका फंक्शन थायमिन होता है, थायमिन इसका फंक्शन करता है carried out. Next, how many cups of water to human water do humans require per day, यानी कितना कप्स आपको जो ह्यूमंस होते हैं, जनरली ह्यूमन होते हैं, उनको कितना पर डे वाटर लगता है, कितने कप्स लगता है वो पूछा गया यहाँ पर। तो फर्स्ट है वन टू थ्री, then B है ten to twelve, then five to nine, then seven to eleven. तो इसका राइट ऑप्शन है डी।
सेवन टू इलेवन कप्स आपको वाटर लगता है। तो जनरली ये कप्स यानी आपको जनरली टू टू थ्री लीटर यानी मिनिमम मिनिमम आपको टू टू थ्री लीटर आपको पर डे वाटर लगता है वन ह्यूमन को। Next, which micro mineral is essential for, which micro mineral is essential for the production of the thyroid hormones, यानी वो कौन सा माइक्रो मिनरल्स है जो कि आपके जो बॉडी में थायराइड हार्मोन्स होते हैं वो प्रोडक्शन में उसकी मदद होती है, यानी उसका फंक्शन होता है, वो का इम्पोर्टेंट रोल होता है, वो देखेंगे हम। हार्मो थायराइड हार्मोन्स वो प्रोडक्ट प्रोड्यूस करता है, वो देखेंगे हम। प्रोडक्शन में उसका इम्पोर्टेंट रोल होता है, वो देखेंगे हम। फर्स्ट है calcium, then iodine, then fluorine, then magnesium. इसका राइट आंसर है बी, आयोडीन। आयोडीन ये जो है ये माइक्रो मिनरल्स है, ये इसेंशियल होता है for production of thyroid hormones, जो कि हमारे बॉडी में बनता है thyroid hormones. Next, which type of chemical bond are the weakest? कौन सा बॉन्ड है? आप हमने अभी देखा है कार्बन कार्बन बॉन्ड में जो कोवेलेंट बॉन्ड होता है उसे बॉन्ड बोला जाता है। कोई भी एटम्स में जो ज्वाइंट होते हैं वो अलग अलग बॉन्ड से, जैसे कोवेलेंट बॉन्ड, आयोनिक बॉन्ड, ऐसे अलग अलग बॉन्ड्स होते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया है विच वीकेस्ट बॉन्ड, यहाँ पर देखेंगे हम। फर्स्ट है covalent bond, then van der Waals, then ionic bond, then none of the above. तो इसका राइट ऑप्शन है वंडरवाल्स। ये जो केमिकल बॉन्ड होता है ये वीकेस्ट होता है as compare to covalent and ionic. Next, R D A stand for recommended dash allowance. ये एक एक आप ये पकड़ लीजिए, एक संस्था है ये आर डी ए, ये पूछा गया यहाँ पर R D A stand for recommended, यानी आर का जो लॉन्ग फॉर्म है, आर का आर का जो स्पेशली are का रिकमेंडेड है, देन डी का हमको इसका पूछा गया है, एंड देन ए का एलोवेंस है। तो यहाँ पर दिया गया है, तो देखेंगे हम एक फूड की एक ये है कमेटी जो इस्टेब्लिश की गई थी। तो डी का हमको यहाँ पर फुल फॉर्म बताना है, तो हम वो देखेंगे। फर्स्ट है dose, then dietary, then dairy, then vitamin D vitamin. इसका राइट आंसर है बी।
RDA stand for recommended dietary allowance, ये इसका राइट ऑप्शन है। Next, the RDA was initially establish during, ये आरडीए कब इस्टेब्लिश हुई थी वो पूछेगा यहाँ पर, तो वो देखेंगे हम। फर्स्ट है world war second, then B है world war first, then the the Korean conflict, then depression. का फर्स्ट, इसका राइट ऑप्शन है फर्स्ट। वर्ल्ड वार थ्री के दौरान ये इस्टेब्लिश हुई थी आरडीए, रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंस, इसका लॉन्ग फॉर्म है। Next, the first RDA war were publish by a group known as, तो ये जो पब्लिश किया गया था आरडीए रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंस, वो किस ग्रुप के, किस ग्रुप ने उसको पब्लिश किया था वो देखेंगे हम। Food and drug administration, then B है national institute of health, then C है national nutrition programme, then environmental protection agency. इसका राइट ऑप्शन है सी, ये ग्रुप ने इसको इस्टेब्लिश किया था, national nutrition programme. Next, how percent of the adult body is made up of water. जो अडल्ट की बॉडी होती है वो कितने परसेंट वाटर से बनती है वो पूछा गया यहाँ पर। 55, then 65, then 75, then 85। का राइट ऑप्शन है B, 65% of the adult body is up made up of water, यानी 60% सिर्फ वाटर होता है अडल्ट के बॉडी में, 65। Next, carbohydrate and protein provide about how much calories per gram. Carbohydrate, ये कार्बोहाइड्रेट कितना प्रोटीन प्रोवाइड करता है इन कैलोरीज पर ग्राम में, तो देखेंगे हम। फर्स्ट है five, five calorie per gram, then two calorie per gram, then four calories per gram, then six calorie per gram. का राइट ऑप्शन है सी, फोर किलो, फोर कैलोरी पर ग्राम ये कार्बोहाइड्रेट देता है protein. Carbohydrate and protein are provide about calorie per gram, यानी वन ग्राम में से ये फोर कैलोरी, अगर हम फॉर एग्जांपल वन ग्राम हमने कार्बोहाइड्रेट लिया, कार्बोहाइड्रेट लिया हमने वन ग्राम, तो वो कितना कैलोरीज देता है हमको, यानी एनर्जी का जो हम एनर्जी जो नापते हैं वो कैलोरीज में नापते हैं। तो स्टूडेंट फोर ग्राम वो हमको kilo calories sorry calories per gram ये देता है, यानी फोर ग्राम हमको फोर कैलोरीज हमको एनर्जी देता है वन ग्राम कार्बोहाइड्रेट। और प्रोटीन का भी सेम है, वन ग्राम प्रोटीन हमको फोर कैलोरीज एनर्जी देता है। Then next, fat contributes fat contributes about dash calories per gram. Fat हमको कितना, one gram fat, one gram fat, one gram fat हमको कितना कैलोरीज देती है तो देखेंगे हम। फर्स्ट है nine calorie per gram, ten calorie per gram, eight calorie per gram and then seven calorie per gram. का राइट ऑप्शन है nine calorie per gram, nine calorie per gram ये हमको फैट देती है energy one gram. Next, alcohol supply about how calories per gram. अब एक एक ग्राम अल्कोहल लिया हमने, एक ग्राम अल्कोहल लिया तो वो कितना कैलोरी हमको देता है, कितना कैलोरी एनर्जी देता है हमको, वो देखेंगे हम। फर्स्ट है six calorie, then seven calorie, then five calorie, then four calorie. तो इसका राइट ऑप्शन है बी, सेवन कैलोरी। लगभग फैट के बराबर ही देता है ये सेवन कैलोरी, ये हमको पर ग्राम सेवन कैलोरी हमको एनर्जी देता है alcohol. Then next, fibre is important in function. जो फाइबर होता है, रगेज होता है, कार्बोहाइड्रेट, जो बल्कि जो मॉलिक्यूल्स होते हैं हमारे, बल्कि कंपाउंड जो होते हैं, तो उसका इम्पोर्टेंट फंक्शन पूछा गया है हमारे बॉडी में। तो देखें हम, bowel, then stomach, then muscles, muscles, then skeleton, skeletal. तो हम ये देखेंगे, इसका राइट ऑप्शन ए है, बोवेल्स। तो fibre is important in function of bowel, bowel function करता है ये फाइबर का इम्पोर्टेंट फंक्शन होता है। Then next, most vitamins are measured in.
जो विटामिन्स होते हैं वो आ, किसमें हम मेजर करते हैं, किस यूनिट में हम मेजर करते हैं वो देखेंगे हम, milligram then gram then litre then kilogram. तो किलोग्राम यानी ये बहुत बड़ा होगा, एंड देन लीटर ये भी बहुत है, एंड देन ग्राम, तो ये हो सकता है ग्राम्स एंड मिलीग्राम्स। तो ये ऑप्शन हमारे ऐसे ही यहाँ पर कट हो जाते हैं। इसका राइट ऑप्शन है ए, मिलीग्राम्स में हम इसको मेजर करते हैं विटामिन्स को, मोस्ट विटामिन्स को हम मिलीग्राम्स में मेजर करते हैं। देन, अ, कुछ विटामिन्स होते हैं जिसको हम माइक्रो मिलीग्राम में भी, अ, इसको मेजर करते हैं, माइक्रो पता होगा आपको। Then next, low fat 1% chocolate milk has, uh, how much gram of the carbohydrate, यानी लो फैट वाला जो चॉकलेट है, मिल्की चॉकलेट, वो हमको कितना कार्बोहाइड्रेट देता है वो पूछा गया यहाँ पर। फर्स्ट है 15 gram, then 26 gram, then 32 gram, then 21 gram. Right option है बी, 26 ग्राम हमको कार्बोहाइड्रेट मिलता है लो फैट 1% चॉकलेट मिल्क में हमको 26 ग्राम कार्बोहाइड्रेट मिलता है। देखिए बहुत ही ज़्यादा मिलता है हमको यहाँ से। Then next, one slice, sorry one slice of whole wheat bread is a dash dash percent water, यानी वन स्लाइस में, वन स्लाइस ऐसा, देखिए हम वन स्लाइस होती है जैसे ब्रेड की होती है, तो इसमें से हमको जो व्हीट की होती है यानी गेहूं की होती है उसमें से हमको कितना परसेंट, अ, वाटर होता है वो पूछा गया है यहाँ पर। 28% then 27%, uh, sorry 25% then 32% then 38%। इसका राइट ऑप्शन है 38% व्हीट में सिर्फ वाटर होता है। व्हीट का जो ब्रेड्स होता है यानी चपाती पकड़ लो, उसको, अ, 38% उसमें सिर्फ, अ, वाटर होता है। तो स्टूडेंट्स अदर इसमें व्हीट होता है सिर्फ 30, अ, जो बाकी जो परसेंट है वो व्हीट होता है। नेक्स्ट, डैश डैश और spectrophotometer can be use for measure, measuring transparent foods. Transparent food, अ, जो मेजर करते हैं हम स्पेक्ट्रोफोटोमीटर से करते हैं। एंड देन और कौन सी टेक्निक है वो पूछा गया है यहाँ पर। Thermometers, meters, liquid, then colorimeters. इसका राइट ऑप्शन है कोलोरीमीटर का राइट ऑप्शन है। इससे भी, आ, ये हम मेजर करते हैं ट्रांसपेरेंट फूड्स को।
Then next, fruits and vegetables are graded based on their dash and dash. Fruits and vegetable are graded, यानी उसकी जो पोजीशन है वन टू, जैसे कि हम वन टू थ्री ये इसको ऐसा नंबरिंग करते हैं, ये फर्स्ट नंबर पे, ये सेकंड नंबर पे, थर्ड नंबर पे, तो वो आ, किस बेसिस पे करते हैं फ्रूट एंड वेजिटेबल्स में, वो देखेंगे हम। फर्स्ट है size and shape, then colour colour and size, then smell and shape, then smell and colour. तो स्टूडेंट्स का फर्स्ट राइट ऑप्शन है option A, size and shape से हम फ्रूट का जो बेस है उस पर हम डिसाइड करते हैं इसके gradeds. Then next, dash standard help ensure food quality. Standard help ensure for food quality, यानी फूड की जो क्वालिटी है वो स्टैंडर्ड, वो uh, वो पूछा गया यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए national quality, then pack packing, then legal. इसका राइट ऑप्शन है B, quality standard help ensure food quality. Quality standard help ensure food quality, ये इसका राइट ऑप्शन है। Next, dash and dash are already solid and lead lend themselves to sun और ट्राई ड्राइंग। यहाँ पर क्या पूछा गया है स्टूडेंट्स, ऑलरेडी सॉलिड यानी सॉलिड है जो फूड है यहाँ पर नीचे दिए गए हैं ये सॉलिड है, and lend themselves to sun और ट्राइंग ड्राइंग। तो यहाँ पर सन से ये ड्राई होते हैं और ट्राई ड्राइंग ये एक अदर मेथड है ड्राई करने की। Next, cheese meats then fruits vegetables then cheese vegetables then fruit and meats. इसका राइट ऑप्शन है B, fruits and vegetable are already solid. ये सॉलिड होते हैं, आपको पता ही होगा, solid lend themselves to sun और ट्राइंग ड्राइंग। इसका राइट ऑप्शन है B. Next, the most common drying method is dash dash drying. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या पूछा गया है, मोस्ट कॉमन ड्राइंग, यानी हम आ, कोई भी चीज़ को मोस्ट कॉमन ड्राइंग, यानी स्टूडेंट्स यहाँ पर ड्राइंग की जो मेथड है वो कॉमन मेथड यहाँ पूछी गई है। फ्रीज ड्राइंग, सन और dry drying, then spray, then oven, ये सब ड्राइंग की मेथड से। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर कॉमन मेथड पूछी गई है, तो इसका राइट ऑप्शन है C, spray is a common dry method. आपको समझ आया होगा। Next, Dash are the largest of micro organism but dash are largest micro organism but are still single cell. ये बहुत बड़ा माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है लेकिन सिंगल सेल होता है एंड सम प्रोड्यूस स्पोर्स, ये स्पोर्स भी प्रोड्यूस करता है। तो वो देखेंगे हम ईस्ट बैक्टीरिया, फर्स्ट है yeast, bacteria, moulds and amoeba. तो इसका राइट ऑप्शन है ए, ईस्ट। ये सिंगल सेल माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है ईस्ट। ये single cell single cell micro organism होता है जो कि बहुत ही बड़ा होता है। ये स्पोर्स भी प्रोड्यूस करता है। Then next, microbes that prefer cold temperature are, microbes prefer cold temperature are, वो एग्जांपल हमको यहाँ पर देना है। राइट uh, जो उसका ऑप्शन है वो देखेंगे हम। तो फर्स्ट है mesophilic, then thermophilic, then psycho psychrophilic, then obligative. तो यहाँ पर देखिए थर्मो यानी टेम्परेचर, तो यहाँ से अंदाज़ा लग सकता है हमको थोड़ा, लेकिन हम डायरेक्टली आंसर देखेंगे। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर सी जो ऑप्शन है हमारा साइक्रोफिलिक, साइक्रोफिलिक ये हमारा राइट ऑप्शन है। Microbes that prefer cold temperature, ये माइक्रोब्स साइक्रोफिलिक जो माइक्रोब्स होते हैं वो कोल्ड टेम्परेचर में रहते हैं। देन नेक्स्ट, तो स्टूडेंट्स ये लास्ट क्वेश्चन था हमारा थर्टी, हमारे जो थर्टी क्वेश्चन है वो ख़त्म हुए हैं। तो आपका कितना स्कोर आया, थर्टी आउट ऑफ थर्टी आपका कितना स्कोर आया वो मुझको ज़रूर बताइएगा कमेंट्स बॉक्स में। तो स्टूडेंट्स आपको लेक्चर्स पसंद आया होगा तो हमारे लेक्चर्स को लाइक कीजिए, और आप अगर न्यू होंगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो ऐसे ही इंटरेस्टेड लेक्चर्स में हम ऐसे ही इंटरेस्टेड लेक्चर हम आगे लेक्चर में भी मिलेंगे स्टूडेंट्स। Thank you.